Hello everyone, my name is doctor Ashish Shrivastava. Previous lectures में हमने process of recombinant DNA technology के फाइव इनिशियल स्टेप्स कंप्लीट कर लिए थे। अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट ने प्रीवियस लेक्चर्स को वॉच नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सभी लेक्चर्स की आपको लिंक प्रोवाइड की गई है, आप वहां पर जाकर प्रीवियस लेक्चर्स को वॉच कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे आरडीएनए टेक्नोलॉजी की प्रोसेस में स्टेप नंबर सिक्स को, यानी कि transferring the recombinant DNA into the host. Previous step यानी कि स्टेप नंबर फाइव में आपने क्या देखा था कि आरडीएनए मॉलिक्यूल का हम कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। जब आप आरडीएनए मॉलिक्यूल को कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं तो आप क्या चाहेंगे कि अब इस आरडीएनए मॉलिक्यूल को Host Cell के अंदर ट्रांसफर्ड किया जाए। लेकिन एक चीज आप हमेशा याद रखिए कि कोई भी Host Cell डीएनए जैसे हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल को अपने अंदर डायरेक्टली ट्रांसफर्ड नहीं होने देगी। मेरे कहने का मतलब क्या है, डीएनए एक हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है और डीएनए जैसा hydrophilic molecule across the plasma membrane directly किसी Host Cell के अंदर पास या ट्रांसफर्ड नहीं हो सकता। तो स्वाभाविक है हमें Host Cell में कुछ COMPETENT डेवलप करना पड़ेगा। यहां पर एक वर्ड मैंने यूज किया है COMPETENT. COMPETENT का मतलब होता है सामर्थ्य, यानी कि आपको Host Cell में ऐसा सामर्थ्य विकसित करना होगा कि Host Cell इस लायक बन सके कि वो फॉरेन जीन को या आरडीएनए मॉलिक्यूल को अपने अंदर ट्रांसफर्ड होने के लिए अलाउ करे। और यही आज का हमारा टॉपिक है, यही सब कुछ हमें आज के लेक्चर में पढ़ना है कि आखिर वो कौन-कौन सी ऐसी मेथड्स हैं जिनकी हेल्प से आप Host Cell में COMPETENT को डेवलप कर देते हैं ताकि आरडीएनए मॉलिक्यूल को होस्ट के अंदर सक्सेसफुली और इजीली ट्रांसफर्ड किया जा सके। तो सबसे पहले आप याद रखिए डीएनए एक हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है, पहली चीज, और ये डायरेक्टली पास नहीं हो सकता किसी Host Cell में या रेसिपिएंट सेल में। आपको कुछ ऐसी मेथड्स को यूज करना होगा जो Host Cell में COMPETENT को डेवलप करेंगी ताकि Host Cell डीएनए जैसे हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल के लिए अपने अंदर ट्रांसफर्ड होने के लिए अलाउ कर सके। और वो मेथड्स जो आपको डिस्कस करनी है इस टॉपिक के अंदर वो हैं Chemical Method, यानी कि ये काम हम Chemical Method से भी कर सकते हैं। दूसरी मेथड हम डिस्कस करेंगे Transformation, तीसरी मेथड का नाम होगा Microinjection, और फोर्थ नंबर पर हम डिस्कस करेंगे Biolistic, जिसको Gene gun Method भी कहा जाता है, और फिफ्थ नंबर पर हम बात करेंगे Electroporation. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप याद रखिए कि ये पांचों मेथड्स हैं जो COMPETENT यानी कि एक Host Cell में COMPETENT को डेवलप कर सकती हैं, जिससे Host Cell आरडीएनए मॉलिक्यूल को अपने अंदर क्या कर सकता है, रिसीव कर सकता है।
आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से आपको क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी मेथड है जिनकी हेल्प से आप आरडीएनए मॉलिक्यूल या फॉरेन जीन को किसी होस्ट के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आपको पांचों मेथड्स के नाम याद रखने हैं, क्योंकि इनमें से किसी भी मेथड को ऑप्शन में दिया जा सकता है और ये पांचों ही मेथड सेम पर्पज में यूजफुल है, यानी कि इनका काम क्या है, ये आरडीएनए मॉलिक्यूल या फॉरेन जीन को होस्ट के अंदर ट्रांसफर करने में काफी उपयोगी है। इनमें से कुछ मेथड ऐसी हैं जो एक्सक्लूसिवली प्लांट के लिए यूज की जाती हैं, यानी कि अगर आपको प्लांट सेल के अंदर फॉरेन जीन को ट्रांसफर करना है तो इनमें से एक ऐसी मेथड है जो एक्सक्लूसिवली प्लांट सेल के लिए उपयोगी है, और एक ऐसी मेथड भी है यहां पर जो स्पेसिफिकली एक्सक्लूसिवली एनिमल सेल के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको आगे चलकर बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और अपने पहली मेथड पर हम सबसे पहले डिस्कशन करेंगे, Chemical Method. अगर आपको किसी Host Cell के अंदर आरडीएनए मॉलिक्यूल को ट्रांसफर करना है Chemical Method का यूज करके, तो एक चीज आप हमेशा ध्यान रखिए, आपको सबसे पहले क्या करना होगा, हम एक लिक्विड मीडियम लेते हैं, हम एक तरल माध्यम लेते हैं, लिक्विड मीडियम लेते हैं, और उस लिक्विड मीडियम में बहुत सारी क्या ले लेते हैं, Host Cell, जिनको आपको रिकॉम्बिनेंट बनाना है। और इसी मीडियम में हम किसको ऐड कर लेते हैं, Recombinant DNA मॉलिक्यूल को, जिनको आपको Host Cell के अंदर ट्रांसफर्ड करना है। तो कंसीडर कीजिए कि एक लिक्विड मीडियम में ये एक Host Cell है। आपने ऐसी बहुत सारी होस्ट सेल्स को ले रखा है, लेकिन मैं एक Host Cell को यहां पर दिखा रहा हूं, और उसी लिक्विड मीडियम में आपने किसको ऐड कर लिया है, इस प्रकार से बहुत सारे Recombinant DNA मॉलिक्यूल को। आप क्या चाहते हो कि ये Recombinant DNA मॉलिक्यूल host के अंदर क्या हो सके, ट्रांसफर्ड हो सके। पर ये अपने आप तो ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि डीएनए एक हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है। तो आप Chemical Method में क्या करेंगे, सबसे पहले याद रखिए, Chemical Method में हम लोग एक केमिकल पॉलीमर का यूज करते हैं जिसको कहते हैं पीईजी, यानी कि पॉलीएथाइलीन ग्लाइकॉल। पॉलीएथाइलीन ग्लाइकॉल एक ऐसा पॉलीमर है जिसको जब हम इस मीडियम में ऐड करेंगे तो Host सेल्स में ये क्या क्रिएट कर देगा, पोर्स क्रिएट कर देगा। पॉलीएथाइलीन ग्लाइकॉल जो है वो Host सेल्स में छोटे छोटे से पोर्स क्रिएट कर देगा, छिद्र बना देगा इस तरीके से। तो जो सेल वॉल होगी Host Cell की और प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी उसमें इस तरीके से स्मॉल साइज के क्या क्रिएट हो जाएंगे, पोर्स। किसकी वजह से, पीईजी की वजह से। फिर आप इस मीडियम में ऐड करेंगे कैल्शियम क्लोराइड को, और कैल्शियम क्लोराइड का फंक्शन क्या होगा कि ये Recombinant DNA मॉलिक्यूल को सेल के आउटसाइड यानी कि सेल की आउटर मोस्ट बाउंड्री पर Recombinant DNA मॉलिक्यूल को प्रेसिपिटेट कर देगा। क्या कर देगा, प्रेसिपिटेट कर देगा। या कहा जाए तो डीएनए जैसे मॉलिक्यूल को, आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल के आउटसाइड क्या करेगा, ये बाइंड करा देगा, अटैच करा देगा इस तरीके से।
अब आप ऐड करेंगे इस मीडियम में कैल्शियम आयंस को। ये मैंने क्या ऐड कर दिए? Calcium ions. Calcium ions क्या करने वाले हैं? Calcium ions literally bivalent cations हैं। इन पर कौन सा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज है। और डीएनए जो हमारा है आरडीएनए मॉलिक्यूल, उस पर कौन सा चार्ज है? आप जानते हैं नेगेटिव चार्ज है। तो जो कैल्शियम आयंस हैं वो एक्चुअली में डीएनए को अपने साथ बाइंड करेंगे और पोर्स की हेल्प से सेल के अंदर ट्रांसफर्ड कर देंगे। तो C A plus plus ions एक प्रकार से कैरियर की तरह काम करेंगे, ये डीएनए को अपने साथ बाइंड करेंगे और पोर्स की हेल्प से सेल के अंदर डीएनए को क्या कर देंगे, आरडीएनए मॉलिक्यूल को ट्रांसफर कर देंगे। तो आप देखेंगे आरडीएनए मॉलिक्यूल जो बाहर था, ये देखिए आरडीएनए मॉलिक्यूल कहां पर है, बाहर है। ये C A plus plus ions के साथ पोर्स की हेल्प से कहां पर ट्रांसफर हो गया, सेल के अंदर। तो ये सेल ने किसको रिसीव कर लिया, आरडीएनए मॉलिक्यूल को, और आपकी सेल क्या बन जाएगी, एक जेनेटिक मॉडिफाइड सेल या रिकॉम्बिनेंट सेल। तो ये है आपकी chemical method. Clear? Chemical method में सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखिए कि इसमें मेनली जो आप केमिकल यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से इसको Chemical Method कहा गया, वो है पीईजी, यानी कि पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल। क्योंकि कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम आयंस यानी कि C A plus plus ions का यूज हम और भी कई मेथड्स में करते हैं, पर इनकी वजह से आपने इस मेथड को केमिकल नहीं बोला है। Chemical Method को केमिकल बोलने की वजह है पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल। क्लियर? अगली मेथड है Transformation, और आपने molecular basis of trans molecular basis of inheritance chapter में ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में Transformation का नाम जरूर सुना होगा। Transformation मेथड भी Chemical Method से काफी मिलती जुलती है, बस अंतर इतना है कि Chemical Method में आपने सेल्स में पोर्स क्रिएट किए पीईजी की हेल्प से, पर Transformation में आप सेल्स में पोर्स क्रिएट करेंगे हीट शॉक की हेल्प से, यानी कि आपको 42 डिग्री सेल्सियस पर सेल्स को क्या देना है, हीट शॉक देना है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, Chemical Method की तरह होस्ट सेल्स को और आरडीएनए मॉलिक्यूल को एक लिक्विड मीडियम में ले लेते हैं। ये मैंने होस्ट सेल्स को और आरडीएनए मॉलिक्यूल को कहां पर ले लिया, एक लिक्विड मीडियम में। अब मैं ऐड करूंगा इस मीडियम में कैल्शियम क्लोराइड को और C A plus plus ions को। मैंने कैल्शियम क्लोराइड को ऐड कर दिया, जो क्या करेगा, आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल के आउटसाइड पर प्रेसिपिटेट कर देगा, बाइंड कर देगा। और मैंने ऐड कर दिए कुछ इस तरीके से C A plus plus ions. ये मैंने क्या ले लिए, C A plus plus ions, जो आरडीएनए मॉलिक्यूल को अपने साथ बाइंड करके सेल के अंदर ट्रांसफर्ड करेंगे। लेकिन सेल के अंदर ये तब ट्रांसफर्ड कर पाएंगे जब सेल्स में पोर्स क्रिएट हों। तो सेल्स में पोर्स को क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सेल्स को इंक्यूबेट करेंगे, इस पूरे सॉल्यूशन को इंक्यूबेट करेंगे आइस में, ताकि सॉल्यूशन का टेम्परेचर लो टेम्परेचर पर आ सके। और फिर हम 42 डिग्री सेल्सियस का हीट शॉक दे देते हैं। 42 डिग्री सेल्सियस का क्या देते हैं, हीट शॉक। जब आप 42 डिग्री सेल्सियस का हीट शॉक देते हैं सेल्स को, तो सेल्स में क्या क्रिएट हो जाएंगे, कुछ समय के लिए पोर्स।
ये बड़ी सिंपल सी प्रोसेस है। जब आप बहुत ठंडा खा लें कुछ और फिर गर्म चाय पीते हैं तो आपके दांतों में क्या होती है, सेंसिटिविटी होती है ना, आपको झटका लगता है। ठीक उसी तरीके से जब आपने सेल्स के सॉल्यूशन को आइस में रखा तो सेल्स का टेम्परेचर क्या हो गया, लो, और फिर आप 42 डिग्री सेल्सियस का हीट शॉक दोगे तो एकदम से लो से हाई टेम्परेचर पर जब सेल्स आएंगी तो सेल्स को हीट शॉक लगने की वजह से क्या होगा, सेल्स की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसमें पोर्स क्रिएट हो जाएंगे कुछ समय के लिए। और उस ड्यूरेशन में जिस समय पोर्स क्रिएट होंगे, RDNA molecule Ca plus plus ions की हेल्प से पोर्स में से होता हुआ सेल्स के अंदर क्या हो जाएगा, ट्रांसफर्ड हो जाएगा, और हमारी सेल्स आरडीएनए मॉलिक्यूल को क्या कर लेगी, रिसीव कर लेगी और ये रिकॉम्बिनेंट सेल बन जाएगी। इस प्रोसेस को ही आप क्या कहेंगे, Transformation. तो what is the basic difference between chemical method and transformation? तो आप कहेंगे देखिए दो चीजें तो कॉमन है। Chemical Method में भी आप Ca plus plus ions का यूज करते हैं जो कि डीएनए को अपने साथ बाइंड करके पोर्स की हेल्प से सेल के अंदर क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं। दोनों मेथड में आप C A C L two, C A C L two का यूज करते हैं, कैल्शियम क्लोराइड का यूज करते हैं जो आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल्स के आउटसाइड प्रेसिपिटेट करने में हेल्प करता है। तो ये दो चीजें तो कॉमन है दोनों मेथड्स में। बेसिक डिफरेंस है दोनों मेथड में क्या कि Chemical Method में आप क्या करते हैं, Chemical Method में हम लोग पीईजी का यूज करते हैं सेल्स में पोर्स क्रिएट करने के लिए, जबकि Transformation में हम लोग सेम पर्पस के लिए क्या करते हैं, सेल्स को पहले आइस में इंक्यूबेट करते हैं, फिर हीट शॉक प्रोवाइड करते हैं। हीट शॉक वो भी कितने टेम्परेचर पर, 42 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर। इससे ज्यादा टेम्परेचर पर हीट शॉक आप नहीं दे सकते, अदरवाइज सेल्स डिनेचर्ड हो सकती है। अगली मेथड पर हम आते हैं, ठीक है। अगली मेथड हमारी है Microinjection. ये काफी एडवांस मेथड है। तो पहली चीज तो आप याद रखिए कि Microinjection एक वेक्टरलेस टेक्निक है, यानी कि Microinjection एक ऐसी टेक्निक है जिसकी हेल्प से आप किसी फॉरेन जीन को या एलियन डीएनए को डायरेक्टली सेल के न्यूक्लियस के अंदर ट्रांसफर्ड कर सकते हैं। डायरेक्टली, आपको वेक्टर की जरूरत नहीं है, आप किसी भी जीन ऑफ इंटरेस्ट को डायरेक्टली सेल के न्यूक्लियस के अंदर क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर्ड कर सकते हैं। इसको वेक्टरलेस टेक्निक कहा गया है। और इस मेथड का यूज हम जनरली किन सेल्स में डीएनए या जीन को ट्रांसफर करने में यूज करते हैं, तो याद रखिए एनिमल सेल्स। अगर आपको किसी एनिमल सेल्स के अंदर फॉरेन जीन या एलियन डीएनए को डायरेक्टली ट्रांसफर करना है तो आप किसका यूज कर सकते हैं, Microinjection का। आपको वेक्टर की जरूरत यहां पर नहीं होगी। इस मेथड में हम लोग क्या करते हैं, देखिए इस मेथड में एक Microinjection यूज किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा हम इंजेक्शन लगवाने के लिए सिरिंज का यूज करते हैं, वैसी ही एक सिरिंज होती है जो थोड़ी सी एडवांस होती है। और इस सिरिंज की खासियत ये होती है कि इस सिरिंज में जो ये आप नीडल देख रहे हैं, ये नीडल है, ये नीडल बहुत अल्ट्रा फाइन होती है। इसका जो डायमीटर होता है वो नैनोमीटर्स में होता है और आप उसको अपनी नेकेड आईज से ज्यादा आसानी से नहीं देख सकते। अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक व्यू में ही आप इस निडल को सही तरीके से देख सकते हैं। बहुत ज्यादा फाइन निडल होती है तो हम Microinjection के अंदर डीएनए का सॉल्यूशन ले लेते हैं और फिर निडल को हम सेल्स के अंदर ले जाते हैं, सेल्स के न्यूक्लियस के अंदर ले जाते हैं और फिर न्यूक्लियस के अंदर ले जाकर हम इंजेक्शन के थ्रू डीएनए सॉल्यूशन को प्रेस करके कहां पर भेज देते हैं, सेल्स के न्यूक्लियस में। यानी कि आपने सिरिंज को प्रेस किया तो जो सॉल्यूशन होगा डीएनए का वो कहां पर इनोकुलेट हो जाएगा, कहां पर चला जाएगा, सेल्स के न्यूक्लियस में चला जाएगा। और ये डीएनए के मॉलिक्यूल यानी कि आपके एलियन डीएनए मॉलिक्यूल जो है वो रैंडमली सेल के न्यूक्लियस के अंदर सेल के जीनोमिक डीएनए के साथ क्या हो जाएंगे, इंटीग्रेटेड हो जाएंगे, समाकलित हो जाएंगे, बाइंड हो जाएंगे और आपकी एनिमल सेल रिकॉम्बिनेंट हो जाएगी, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड हो जाएगी। तो एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बता देता हूं, Microinjection की हेल्प से हम किसी एनिमल सेल के न्यूक्लियस में किसी एलियन डीएनए को या फॉरेन जीन को किस तरीके से इंसर्ट करते हैं, इसका एक electron microscopic view, electron microscopic view मैं आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। मैं आपको एक ऐसा वीडियो दिखाने वाला हूं जिस वीडियो में आप प्रैक्टिकली देख पाएंगे, जो मैंने खुद प्रिपेयर्ड किया है। मैंने खुद एनिमल सेल के अंदर Microinjection टेक्निक की हेल्प से फॉरेन जीन को न्यूक्लियस के अंदर कैसे ट्रांसफर किया है, ये प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाने वाला हूं एक वीडियो के थ्रू। तो सबसे पहले हम उस वीडियो को देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे की मेथड्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, यानी कि हम Biolistic मेथड पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देखते हैं हम लोग ये वीडियो।
थोड़ा और नीचे नीचे मैन्यू नहीं, माइक्रो मैनिपुलेटर को आप बीच में ले जाओ। हाँ जी, न्यूक्लियस में, और सेकंड में भी सक्सेसफुल।
You're a little roller.
मैनिपुलेटर अंदर करो ना, सही है। नहीं नहीं नहीं, गलत गलत, रॉन्ग।
Remember, oh shit, sorry.
पोलाइटली डालो
My finger is stuck to the plate.
यहीं पर। हाँ,
One minute, I gotta get some focus again.
फ्लूइड चेंज करो, डीएनए चेंज करो, फ्लूइड
What your professor does for you guys, I tape my eye closed.
डीएनए का फ्लूइड चेंज करो। हाँ,
Someone should get a photo of this.
This is actually working really well.
और थोड़ा
We can see everything you're doing in the back.
ये फ्लूइड है ना जो अंदर जाने दो।
Come on, little guy. Yep, got that one. Ooh, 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 see? I went the other direction.
I think I think we're good. I think
One minute, let me do one more.
It's wrong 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 wrong
it's working. If anyone wants Larissa's technique map, we've all got it.
wrong.
Minus the eye patch.
Okay, we gotta get Larissa the eye patch.
Contamination जो है ना वो प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है, उसके बिना थोड़ी काम होगा। हाँ, तो ये ट्रांसफेक्शन है, उसमें बहुत केयरफुली करना पड़ता है ना, बहुत ज़्यादा, इतनी ज़्यादा अगर डिफिकल्टीज होंगी तो दिक्कत आ जाएगी फिर। आराम से करो बस।
तो आपने Microinjection का माइक्रोस्कोपिक व्यू देख लिया है, तो इस व्यू को देखने के बाद मुझे लगता है कि Microinjection की जो टेक्निक है वो आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अगर आपको समझ में आ चुकी है तो मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताइए। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे कि Biolistic या Gene gun Method क्या होती है। अगर आपको किसी Host Cell के अंदर फॉरेन जीन या आरडीएनए को ट्रांसफर करना है और उसके लिए अगर आप Gene gun Method का यूज करते हैं तो इसमें हम क्या करते हैं। देखिए, इस मेथड में हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि जो आपका आरडीएनए मॉलिक्यूल या जीन है, फॉरेन जीन है, उसको हम कोटेड कर देते हैं। उसके चारों तरफ हम एक कोट लगा देते हैं, किसका, गोल्ड या टंगस्टन के पार्टिकल्स का, वो भी ऐसे छोटे छोटे से पार्टिकल्स का जिनकी साइज एक से दो माइक्रोमीटर होना चाहिए। समझा देता हूं कैसे। मान लीजिए ये आपका आरडीएनए मॉलिक्यूल है, ये हमारा क्या है, आरडीएनए मॉलिक्यूल। क्लियर। इस आरडीएनए मॉलिक्यूल के चारों तरफ हम किसकी कोटिंग लगा देते हैं, एक से दो माइक्रोमीटर साइज के गोल्ड या टंगस्टन पार्टिकल्स की। तो ये गोल्ड की मैंने उसके चारों तरफ क्या लगा दी, कोटिंग लगा दी। अब आप में से कई बच्चों को लगेगा सर सोना या टंगस्टन की क्यों लगाते हैं, लोहे की क्यों नहीं लगाते हैं। तो भाई गोल्ड और टंगस्टन जो हैं वो इनएक्टिव मेटल्स हैं। सेल्स के अंदर अगर ये मेटल्स चली भी जाएंगी अलॉन्ग विद डीएनए तो सेल्स में कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होगी, ये सेल को किसी भी तरीके से हार्म नहीं करेंगी। तो आरडीएनए मॉलिक्यूल को या फॉरेन जीन को कोटेड कर दिया हमने गोल्ड या टंगस्टन के एक से दो माइक्रोमीटर साइज के पार्टिकल की हेल्प से। अब हम क्या करेंगे, इस मेथड में एक एपरेटस होता है जिसको आप जीन गन कहते हैं। एक एपरेटस होता है जिसको आप क्या कहते हैं, जीन गन। जैसे बंदूक होती है ना गोली चलाने वाली, वैसे ही एक एपरेटस है जिसको आप जीन गन कहते हैं। इस जीन गन के अंदर हम इन पार्टिकल्स को क्या कर लेते हैं, लोड कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, ये एक जीन गन है, ये एक जीन गन है और इस जीन गन के अंदर इस तरीके से हमने गोल्ड और टंगस्टन के पार्टिकल्स को लोड कर लिया, जिनके अंदर क्या है, आपका आरडीएनए मॉलिक्यूल है। अब सामने आप किसको प्लेस कर देते हैं, हमारी टारगेट सेल को, जो भी आपकी Host Cell है जिसको आपको रिकॉम्बिनेंट बनाना है उसको आप सामने प्लेस कर देंगे। अब यहां पर आप देख सकते हैं बंदूक में जैसे फायरिंग पिन होती है वैसे इस एपरेटस में भी ये फायरिंग पिन होती है। आप जब फायरिंग पिन को प्रेस करते हैं तो हाई वेलोसिटी से, यानी कि बहुत तेज गति से, ये जो पार्टिकल्स हैं गोल्ड टंगस्टन के, जिनको माइक्रो प्रोजेक्टाइल्स कहते हैं, ये पार्टिकल्स जो हैं वो हिट करेंगे और किससे टकराएंगे, आपकी टारगेट सेल से। और बहुत सारे पार्टिकल्स जब आपकी टारगेट सेल्स पर टकराएंगे तो कुछ पार्टिकल्स हाई वेलोसिटी की वजह से, हाई फोर्स की वजह से सेल्स के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, सेल वॉल को क्रॉस करते हुए कहां पहुंच जाएंगे, सेल्स के अंदर। और ऐसी कंडीशन में सेल्स के अंदर जब ये पार्टिकल्स पहुंचेंगे तो इन पार्टिकल्स में से क्या रिलीज हो जाएगा, आपका आरडीएनए मॉलिक्यूल, और आपकी सेल क्या बन जाएगी, रिकॉम्बिनेंट, यानी कि सेल में जेनेटिक मॉडिफिकेशन हो जाएगा। तो इस मेथड पर से जो सबसे ज्यादा पॉपुलर क्वेश्चन मैंने देखा है लास्ट ईयर्स में वो ये है कि आपसे यह पूछा जा सकता है कि बायोलिस्टिक या Gene gun Method का यूज ज्यादातर किन होस्ट सेल्स में जीन ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है, तो आपका आंसर होगा प्लांट सेल। या आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अगर आपको किसी प्लांट सेल में किसी आरडीएनए मॉलिक्यूल या फॉरेन जीन को ट्रांसफर्ड करना है तो आप इनमें से किस मेथड का यूज करेंगे, तो आंसर होगा बायोलिस्टिक या Gene gun Method. तो दो चीजें आप यहां पर बिल्कुल रट लीजिए। अगर आपको प्लांट सेल में कोई जेनेटिक मॉडिफिकेशन करना है तो most commonly used vector is TI plasmid vector, and अगर आपको आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल के अंदर ट्रांसफर करना है तो most common method is biolistic. Similarly अगर आपको एनिमल सेल्स में किसी फॉरेन जीन को ट्रांसफर करना और आप वेक्टर का यूज करना चाहते हैं तो वेक्टर कौन सा यूज होगा, रिट्रोवायरल मीडिएटेड वेक्टर। और अगर आपको फॉरेन जीन को डायरेक्टली किसी एनिमल सेल के न्यूक्लियस के अंदर पहुंचाना है तो मोस्ट कॉमनली यूज होने वाली मेथड कौन सी होगी, Microinjection. क्लियर? आगे बढ़ते हैं। आखिरी हमारी मेथड है Electroporation. Electroporation में नाम आपको समझ में आ रहा है इलेक्ट्रिक, यहां पर आपको इलेक्ट्रिक शॉक देना होगा। जैसे Transformation में हमने क्या किया था, हीट शॉक दिया था, यहां पर आपको केवल क्या करना होगा, इलेक्ट्रिक शॉक देना होगा। तो सेम मेथड है, जैसा कि Transformation है वैसा ही Electroporation है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक लिक्विड मीडियम में आरडीएनए मॉलिक्यूल और होस्ट सेल को ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये आपकी क्या हो जाती है, होस्ट सेल, और उसी लिक्विड मीडियम में हमने क्या ले लिए, बहुत सारे आरडीएनए मॉलिक्यूल। अब आपको क्या करना है, अब आप आरडीएनए मॉलिक्यूल और होस्ट सेल को जिस भी लिक्विड मीडियम में लिया है उस लिक्विड मीडियम को ट्रीट करेंगे Ca++ यानी कि वाइवेलेंट कैटायंस और कैल्शियम क्लोराइड से। इनका कॉन्सेप्ट आप अच्छे से जानते हैं, Chemical Method में भी आपने इनको यूज किया था। CaCl2 क्या करेगा, कैल्शियम क्लोराइड आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल के आउटसाइड पर प्रेसिपिटेट कर देगा और कैल्शियम आयंस क्या करेंगे आपके Ca++ ions DNA के साथ बाइंड होंगे और डीएनए को सेल के अंदर ट्रांसफर करने में हेल्प करेंगे, पर तब जब सेल्स में पोर्स क्रिएट हो जाएंगे। अब सेल्स में पोर्स क्रिएट करने के लिए आप क्या स्ट्रेटजी यूज करेंगे, या तो आप हाई वोल्टेज की शॉर्ट पल्स प्रोवाइड करेंगे, यानी सेल्स को आप हाई वोल्ट का करंट देंगे कुछ समय के लिए, ताकि सेल्स में कुछ समय के लिए पोर्स क्रिएट हो जाएं। जैसे ही सेल्स में पोर्स क्रिएट होंगे, हम सभी जानते हैं कि जो Ca++ ions हैं वो आरडीएनए मॉलिक्यूल के साथ बाइंड होकर उसको सेल्स के अंदर क्या कर देंगे, ट्रांसफर कर देंगे। या फिर अगर आप लो वोल्टेज का करंट दे रहे हैं तो आप लॉन्ग पल्स दे सकते हैं, थोड़ा सा लंबे समय के लिए दे सकते हैं। लेकिन आप एक गलती मत करिए कि आपने हाई वोल्टेज का करंट दिया और वो भी लंबे समय के लिए, ऐसा करने पर धुआं निकलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो या तो आप हाई वोल्टेज का शॉर्ट पल्स देते हैं या लो वोल्ट की आप लॉन्ग पल्स देते हैं। दोनों कंडीशन में सेल्स में टेम्पोररली कुछ समय के लिए पोर्स क्रिएट हो जाएंगे और उस ड्यूरेशन में Ca++ ions जो हैं वो पोर्स की हेल्प से आरडीएनए मॉलिक्यूल को सेल के अंदर ट्रांसफर्ड कर देंगे और इस तरीके से आरडीएनए कहाँ पहुंच जाएगा, आपकी Host Cell के अंदर। तो I hope कि आपने इन पांचों मेथड्स को बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा, समझा होगा, जाना होगा। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बता सकते हो। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगले लेक्चर में आपसे डिस्कस करूंगा इसी चैप्टर के और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।